दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के 100 ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर दोस्तों, जो कि 100% परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप यूपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करना। एक एक क्वेश्चन दोस्तों मैंने वो लिया है जो एग्जाम में कई कई बार रिपीट हो चुका है। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो दिल से लाइक करना, अपने हर एक दोस्त को शेयर करना। बहुत मेहनत से वीडियो को बनाया है तो प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। देखिए, स्टार्टिंग में मैं आपसे एक टेस्ट का क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, उत्तर प्रदेश में जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर सर्वाधिक कब थी? तो प्यारे दोस्तों, सोच समझ के आंसर लगाइए हर एक क्वेश्चन का। अगर गलत होता है तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, जो आंसर मैं बताऊंगा वो आपको याद रखना है। वीडियो सुपर फास्ट रहेगी तो वीडियो को चाहे दो बार देख लेना चाहे तीन बार, बट सारे क्वेश्चंस को याद कर लेना। पहले क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा 1991, अ, से लेकर के 2001 के दौरान दोस्तों जो जनसंख्या, अ, वृद्धि दर था वो सर्वाधिक रहा, सबसे ज़्यादा रहा, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, वर्ष के किन महीनों में उत्तर प्रदेश के अधिकांश भागों में लू चलती है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल मई जून में, यानी कि C is the right answer. Question number three है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? मेरे प्यारे दोस्तों, अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है। अगर दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो पहला स्थान है। तो दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जिन्हों, जिनके ये सारे क्वेश्चन याद है उनका रिवीजन हो जाएगा। बस आपसे प्लीज रिक्वेस्ट है मेरी, पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। लास्ट के क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ जाते हैं तो इसको हल्के में मत लेना। क्वेश्चन नंबर फोर है, रिलायंस समूह द्वारा 1200 मेगावाट के ताप विद्युत स्टेशन की स्थापना कहाँ की गई है? इस क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर क्या रहेगा? तो सही उत्तर रहेगा रोजा में, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा सोवियत संघ से, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों के लिए एक मास्टर PDF भी मैं बना रहा हूं और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। अगर आप लोग कंप्लीट तैयारी कवर करना चाहते हैं उत्तर प्रदेश की किसी भी एग्जाम की, अभी उत्तर प्रदेश कांस्टेबल भर्ती दोस्तों जो हमारी आई है बहुत बड़ी भर्ती है, इसके लिए मास्टर PDF है जिसमें सारे सब्जेक्ट आपको मिलेंगे और 6000 से लेकर के 8000 क्वेश्चन आंसर्स उसमें आपको मिलने वाले हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में।
PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके भी PDF का लिंक ले सकते हैं, उसमें सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे। छठा क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा गोरखपुर में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? तो देखिए, अभ्रक जो है वो यह एक खनिज है जो उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है। राइट आंसर बी हो जाएगा। ये क्वेश्चन कई प्रकार से बन सकता है क्योंकि इसमें ऑप्शंस बदलते ही क्वेश्चंस चेंज हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू किया गया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये किया गया था 1992 में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर नाइन है, उत्तर प्रदेश को कितने भौतिक विभागों में बांटा गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा थ्री, यानी कि C is the right answer. मेरे प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार है। तो देखिए, प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हसनापुर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ग्यारहवां क्वेश्चन आता है, चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? प्यारे दोस्तों, चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? तो राइट आंसर रहेगा बिल्कुल वन कटाई के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए, यूपी पुलिस के लिए अभी बहुत सारी वीडियो आनी बाकी है Only Top Study चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और कम से कम अपने दो तीन दोस्तों को जरूर शेयर करिए, क्योंकि जब तक व्यूज नहीं आते हैं तब तक मोटिवेशन नहीं आता है। सीधी सी बात कर रहा हूं, अगर बहुत अच्छे व्यूज आएंगे तो जबरदस्त मेहनत मैं आप लोगों के लिए करने वाला हूं और कोई पेड कोर्स नहीं, बिल्कुल सब कुछ फ्री में चलेगा। बारहवां क्वेश्चन है, फुलर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों, फुलर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा गोकुल बैराज परियोजना, यानी कि थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, विंध्याचल पर्वत श्रेणियों की चट्टानों से निम्न में से कौन सा पत्थर प्राप्त नहीं होता है? तो कौन सा पत्थर प्राप्त नहीं होता मेरे प्यारे दोस्तों? राइट आंसर रहेगा संगमरमर का पत्थर। राइट आंसर is सी। जिनको सिलेक्शन लेना है वीडियो को अंत तक देखिएगा और सभी वीडियो को देखिएगा, जो आगे आने वाली है उनको भी देखिएगा। पंद्रहवां क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में उच्चतम साक्षरता दर वाला जनपद कौन सा है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा?
बिल्कुल गौतम बुद्ध नगर, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, तराई क्षेत्र में खालिस्तान की जाती है, तो राइट आंसर रहेगा तराई क्षेत्र में खालिस्तान आ, की जाती है। सॉरी इसमें मिस प्रिंट हो गया एक। कृषि बड़े पैमाने पर की जाती है, तो कौन सी कृषि बड़े पैमाने पर की जाती है दोस्तों? धान तथा गन्ना, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। प्यारे दोस्तों सत्रहवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन क्षेत्र आद्यकल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? मेरे प्यारे दोस्तों सत्रहवां क्वेश्चन है बुंदेलखंड, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है, संयुक्त प्रांत में 1937 ईस्वी में कांग्रेस की सरकार किसके नेतृत्व में गठित हुई थी? देखिए सेशन अच्छा लगे तो लाइक करना और कमेंट बॉक्स में भी बताएगा। आगे भी इस प्रकार की वीडियो अगर आपको चाहिए जो फटाफट वीडियो होती है जिसमें कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं, अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा गोविंद वल्लभ पंत के, यानी कि right answer is option A हो जाएगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, ग्रीष्म ऋतु में सबसे अधिक तापमान उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कहां पर या कहां पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? देखिए 19वें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा आगरा में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बीसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी फतेहपुर सीकरी में स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी फतेहपुर सीकरी में स्थित है? तो राइट आंसर रहेगा पंचमहल, यानी कि ए राइट आंसर दोस्तों होने वाला है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को किन देशों की सीमाएं स्पर्श करती है? सेशन अच्छा लग रहा है, लाइक करते जाइए भाई। इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों नेपाल, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बाईसवां क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम गर्मी कहाँ होती है? देखिए उत्तर प्रदेश में सबसे कम गर्मी मेरे प्यारे दोस्तों कहाँ पर होती है? तो बरेली में होती है, यानी कि सी राइट आंसर रहने वाला है। तेईसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पीतल की नगरी किसे कहा जाता है? प्यारे दोस्तों पीतल की नगरी कहा जाता है किसको? मुरादाबाद। सॉरी यहाँ पर ये जय हो गया, इसको करेक्ट कर लेना, मुरादाबाद में, मुरादाबाद इसको करेक्ट कर लेना दोस्तों, राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त का पद सर्जित किया गया, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल कब किया गया था? 1975 में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर दोस्तों होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 25 है, संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश के रूप में नाम बदलने के बाद उत्तर प्रदेश का पहला राज्यपाल कौन था? Very very important question mark कर लेना, कई बार एग्जाम में आ चुका है। प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा होरम सजी फिरोज शाह मोदी, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 26 है, रामपुर भारत का पहला गांव है जो कि अपना सौर ऊर्जा प्लांट लगाने वाला बना, वहां कहाँ यह वह कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? प्यारे दोस्तों ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है सत्ताईसवां, उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पर बात कीजिए उत्तर प्रदेश परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है, तो राइट आंसर इज नरोरा में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, डोलामाइट के भंडार उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? ये PDF मैं आपको फ्री में बिल्कुल प्रोवाइड करा दूंगा, कैसे प्रोवाइड कराऊंगा, कहां पर मिलेगी, पूरी वीडियो को देखेंगे तो पता चल जाएगा। अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सोनभद्र, यानी कि ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 29 है, उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो प्यारे दोस्तों उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो राइट आंसर रहेगा सिंगरौली क्षेत्र में, यानी कि B is the right answer. Next question आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी है, उत्तर प्रदेश में आ, संतरे की पैदावार वाला प्रमुख जिला निम्नलिखित में से कौन सा है? प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सहारनपुर, यानी कि तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है इकतीसवां, उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से लगता है? प्यारे दोस्तों उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से लगता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल मध्य प्रदेश, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, जौनपुर नगर किसकी याद में स्थापित किया गया था? जौनपुर नगर किसकी याद में स्थापित किया गया था? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक की, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा बत्तीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, कौन सा राज्य भारत का शक्कर का आ, प्याला कहलाता है? तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल उत्तर प्रदेश को कहा जाता है दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? Very very important question mark कर लेना, बहुत बार एग्जाम में आता है। तो राइट आंसर क्या रहेगा? नवाबगंज पक्षी विहार दोस्तों, यानी कि चौंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन नीति में भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग पर वन रखने का लक्ष्य है? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वह आपका हो जाएगा एक तिहाई, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। छत्तीसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की निम्न नदियों में से किसका उद्गम हिमा हिमालय से नहीं हुआ है? तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल गोमती का दोस्तों, यानी कि B is the right answer. Question number thirty seven है, खलीमा जल विद्युत केंद्र किस नहर पर स्थित है?
तो प्यारे दोस्तों ये स्थित है शारदा नदी पर, शारदा नहर पर दोस्तों, यानी कि B is the right answer. Question number thirty eight है, हथनी कुंड परियो, परियोजना किस नदी पर स्थित है? हथनी कुंड परियोजना मेरे प्यारे दोस्तों ये स्थित है यमुना नदी पर, यानी कि अड़तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, निम्नलिखित में से भूमि के ऊपर होने के कौन से कारण हैं? तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? निम्नलिखित में से भूमि के ऊसर होने के कौन से कारण हैं? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों जल निकाल आ, निकासी का उचित प्रबंध न होना, ठीक है, लवणयुक्त जल से सिंचाई, क्षारीय उर्वरकों का लगातार प्रयोग। तो यहाँ पर ये सभी राइट आंसर रहेगा दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, प्रदेश में वायु अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पश्चिमी क्षेत्र, यानी कि चालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक नम भूमि यानी कि वेटलैंड वाला जिला है। देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करिए इस क्वेश्चन को भी, बहुत बार एग्जाम में आता है। राइट आंसर इज सोनभद्र, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा इकतालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, अट्ठारह सौ अट्ठावन का महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र कहाँ पढ़ा गया था? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों इलाहाबाद में, यानी कि बयालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र में कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? हिमालय, यानी कि 43 का राइट आंसर प्यारे दोस्तों बी रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर 44 है, उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल क्या है? तो राजकीय खेल दोस्तों हॉकी है, यानी कि B is the right answer. Question number 45 है, उत्तर प्रदेश में केसर का उत्पादन होता है। तो प्यारे दोस्तों वैसे तो देखिए सबसे ज़्यादा केसर का उत्पादन जम्मू कश्मीर में होता है, बट अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो अलीगढ़ में भी होता है, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार है। <coughs> सॉरी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों लाख बहासी पक्षी विहार, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा 45 का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 46 है, उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? तो प्यारे दोस्तों उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर है 67.68 प्रतिशत, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सम्मिलित नहीं है? तो राइट आंसर इज, देखिए गोरखपुर खेलकूद के सामान बनाने का उद्योग, तो देखिए ये गलत है, तो यहाँ पर ये सम्मिलित नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा दोस्तों 47 का सही उत्तर।
48 है, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? तो राइट आंसर रहेगा भाग नाइन में। 48 का राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट पर जाने से पहले बता दूं फिर से, अगर आप लोग कंप्लीट तैयारी कवर करना चाहते हैं किसी भी एग्जाम की, चाहे उत्तर प्रदेश पुलिस का एग्जाम हो चाहे कोई अदर भी एग्जाम हो, तो आप हमारी मास्टर PDF से ज्वाइन हो सकते हैं। मास्टर PDF से ज्वाइन होने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर भी मैसेज कर सकते हैं। 49 है, गंडक नदी का उद्गम स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? व्हाट्सअप नंबर हर एक स्लाइड में यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। 49 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मुस्टोंग हिमनद, यानी कि right answer is D. Question number 50 है, उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? Right answer is Purushottam Das Tandon, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 51 है, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं। तो प्यारे दोस्तों उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं रॉक फॉस्फेट तथा डोलोमाइट, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करिए इस क्वेश्चन को भी। 52 है, रेणुकूट जाना जाता है। प्यारे दोस्तों रेणुकूट जाना जाता है, तो राइट आंसर इज एल्यूमिनियम उद्योग हेतु, यानी कि 52 का राइट आंसर सी हो जाएगा। 53 है, उत्तर प्रदेश के दक्षिण में स्थित पठारी भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो ये जाना जाता है बुंदेलखंड का पठार, यानी कि तिरपनवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54 है, उत्तर प्रदेश में संतरे की पैदावार वाला प्रमुख जिला निम्नलिखित में से कौन सा है? प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा सहारनपुर, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश का उत्तर से दक्षिण तक कितना विस्तार है? प्यारे दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करिएगा इस क्वेश्चन को। राइट आंसर इज 240 किलोमीटर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 56 है, किस वर्ष उत्तरांचल उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था? तो राइट आंसर क्या रहेगा? 8 नवंबर 2000 में, यानी कि छप्पनवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है सत्तावनवा, उत्तर प्रदेश में से जलवायु क्षेत्रों की संख्या है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? 9, यानी कि C is the right answer. प्यारे दोस्तों 58 है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस जनपद में स्थित है? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान मेरे प्यारे दोस्तों किस जनपद में स्थित है? तो right answer is Lakhimpur Kheri, यानी कि अट्ठावनवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, प्रमुख लोक नृत्य यानी कि फोक डांस चरकुला निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का है? तो चरकुला दोस्तों किस क्षेत्र का है? राइट आंसर इज ब्रजभूमि, यानी कि 59 का दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था अब एक परिस्थितिकी आतंकवाद माना जाता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, यूकेलिप्टस, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नगर गंगा के दाहिने किनारे पर स्थित है दोस्तों? तो कौन सा दोस्तों नगर गंगा के दाहिने किनारे पर स्थित है? तो राइट आंसर इज वाराणसी, यानी कि इकसठवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाल मिट्टियां निम्न में से कहाँ पाई जाती हैं? तो लाल मिट्टियां मेरे प्यारे दोस्तों ये पाई जाती हैं मिर्जापुर झांसी में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 62 का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 63 है, प्रदेश में अवनालिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इटावा। 63 का राइट आंसर प्यारे दोस्तों बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा सामान्यतः क्या होती है दोस्तों? कम हो जाती है। क्या हो जाती है? कम हो जाती है, यानी कि बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश का लिंग अनुपात कितना है? तो प्यारे दोस्तों उत्तर प्रदेश का लिंग अनुपात कितना है? तो ये आ, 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 गलत हो गया भाई, यहाँ पे ये है दोस्तों 912 और मेरे हिसाब से यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो गया, 712 लिखा ना, इसको काट दीजिए, 912 हो जाएगा। तो पैंसठवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो 912 ये रहेगा सही आंसर। नोट करिए भाई, इसको मत करना कि इनमें से चारों में से कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा नगर गोमती के किनारे स्थित है? प्यारे दोस्तों कौन सा नगर गोमती के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर इज लखनऊ, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। 67 है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक थारू जनजाति किस जिले में पाई जाती है? तो थारू जनजाति मेरे प्यारे दोस्तों किस जिले में पाई जाती है? तो गोरखपुर यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। 67 का सही आंसर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 68 है, निम्न में से किस फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों गेहूं का, यानी कि D is the right answer. Question number 69 है, सिराज ए हिंद के नाम से कौन सा नगर प्रसिद्ध है? तो सिराज ए हिंद के नाम से दोस्तों कौन सा नगर प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर इज जौनपुर, यानी कि 69 का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, सारनाथ उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? प्यारे दोस्तों सारनाथ उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इज वाराणसी के निकट दोस्तों। कहाँ पर? सॉरी सॉरी सारनाथ उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर चारों ऑप्शंस गलत हो गए हैं। वाराणसी के निकट स्थित है दोस्तों, ये पॉइंट याद कर लेना, ठीक है, ये पॉइंट याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है, काशी का सर्वप्रथम उल्लेख प्राप्त होता है। तो काशी का सर्वप्रथम उल्लेख दोस्तों कहाँ से प्राप्त होता है? तो यहाँ पर ये उल्टे सीधे ऑप्शन हो गए, ये अथर्ववेद से होता है, तो ये इसके ऑप्शन इसमें चले गए और इसके ऑप्शन इसमें चले गए। तो अथर्ववेद से होता है दोस्तों, इसके भी ऑप्शंस गलत है। देखिए थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती है क्योंकि टाइपिंग वाला अलग होता है और हम रिकॉर्डिंग करने वाले भाई अलग हैं, ठीक है ना। तो टाइपिंग वाले ने अगर थोड़ी बहुत मिस्टेक की तो इसको एडजस्ट कर लेना। 72 है, उत्तर प्रदेश में पटना पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? आपको गलत बिल्कुल नहीं बताया जाएगा, जो जहाँ पर भी गलती मिलेगी उसको मैं करेक्ट करके बताऊंगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में दोस्तों पटना पक्षी विहार किस जिले में है? तो राइट आंसर इज एटा में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, उत्तर प्रदेश का दक्षिणी भाग किस प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है? किस प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है? तो राइट आंसर is Gondwana land का, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों 73 का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 74 है, अरोरा शिलालेख उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाया गया है? तो राइट आंसर इज वाराणसी में दोस्तों, 74 का राइट आंसर ए हो जाएगा। 75 है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र मेरे प्यारे दोस्तों कौन सा है? तो राइट आंसर इज बांगर, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, छठी शताब्दी में उत्तर प्रदेश में कितने महाजनपद थे? तो राइट आंसर क्या रहेगा? एट, यानी कि A is the right answer दोस्तों, याद रखिए इसको भी। अगला क्वेश्चन आता है, इनमें से किसके लिए फर्रुखाबाद जाना जाता है? तो फर्रुखाबाद दोस्तों मेरे प्यारे दोस्तों छपाई फर्मा उद्योग के लिए जाना जाता है। तो राइट आंसर इज बी, तो right answer is B, note करते रहिए। 78 है, भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार यानी कि शिल्पी किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? B R Mehta, B R Mehta 78 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 79, उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? 1866 में। 79 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 80 है, निम्नलिखित में से कौन सा युगम सही सम्मिलित है? कौन सा युगम सही सम्मिलित है? तो राइट आंसर इज मथुरा तेल शोधशाला, ये आपका यहाँ पर सही सम्मिलित है, बाकी के गलत है, तो ये नोट कर लेना भाई, C is the right answer, यह आपको याद रखना है। 81 है, उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जिले से कितने राज्यों की सीमा स्पर्श करती है? तो प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा चार जिलों की, यानी कि B is the right answer.
क्वेश्चन नंबर 82 है, उत्तर प्रदेश का पूर्व पश्चिम का कितना विस्तार है? तो पूर्व से पश्चिम का कितना विस्तार है? तो राइट आंसर इज 650 किलोमीटर प्यारे दोस्तों, यानी कि 82 का राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में स्थित है? वेरी वेरी मार्क करिए इसको भी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। राइट आंसर आएगा दोस्तों पंद्रह प्रतिशत। कितना प्रतिशत दोस्तों? पंद्रह प्रतिशत कृषि जो योग्य भूमि है वो केवल उत्तर प्रदेश में है। राइट आंसर ए हो जाएगा। 84 है, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? देखिए इन चारों में से दोस्तों राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य जो है वो हरियाणा का हिस्सा नहीं है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। 85 आता है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से निम्न से कौन सा संबंधित नहीं है? तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? देखिए उधम सिंह संबंधित नहीं है। पिचासीवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश को पूर्व से किस नाम से जाना जाता था? तो पूर्व पहले यानी कि पहले किस नाम से जाना जाता था? तो उत्तर प्रदेश का पहले नाम था यूनाइटेड प्रोविनेंस, यानी कि right answer is option A. ये भी आपको नोट कर लेना है। 87 है, उत्तर प्रदेश में इसके कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत भाग वनों एवं वृक्षों की सॉरी वृक्षों से घिरा हुआ है? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों सेवन प्रतिशत भाग, यानी कि D is the right answer. Question number 88 है, निम्न में से कौन सी नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो कौन सी नदी दोस्तों यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो राइट आंसर इज कल्याणी, यानी कि 88 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर दोस्तों गोरखपुर स्थित है? तो right answer is right answer is Rapti, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सुमिलित नहीं है दोस्तों? फिर से ट्राई करिए, उनमें से कौन सा मैच नहीं है वो आपको बताना है। देखिए रामघाट बांध यमुना लिखा है, बट ये यमुना नहीं दोस्तों बेतवा होगा, ठीक है। ये राम सॉरी राजघाट बांध कहाँ पर है? बेतवा नदी पर। तो राइट आंसर इज डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। 91 है, उत्तर प्रदेश के किस भाग में मरुस्थलीय मृदा पाई जाती है? तो राइट आंसर इज पश्चिमी भाग में दोस्तों। 91 का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बांगर और खादर निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी है? दोस्तों ये किस प्रकार की मिट्टी है? तो राइट आंसर इज जलोढ़ मिट्टी, यानी कि D is the right answer.
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना अवस्थित है। तो कृत्रिम रबड़ का कारखाना मेरे प्यारे दोस्तों गाजियाबाद में अवस्थित है, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष है, तो राइट आंसर इज कौन सा है दोस्तों? राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो राइट आंसर रहेगा अशोक, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो राइट आंसर इज कंकरे, कंकरीले क्षेत्र में, यानी कि राइट आंसर इज ए. तो ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 96 है, उत्तर प्रदेश में भावर की तंग पट्टी किस क्षेत्र में मिलती है? तो राइट आंसर रहेगा आपका तराई क्षेत्र में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम कहाँ उपलब्ध है? उत्तर प्रदेश में यूरेनियम कहाँ उपलब्ध है? तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? आ, ये उपलब्ध है मेरे प्यारे दोस्तों, ये है कहाँ पर? आ, ललितपुर में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है, तो कहाँ पर दोस्तों? राइट आंसर इज इटावा में। 97 का सही आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला है, तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा सोनभद्र। 98 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। प्यारे दोस्तों देखिए 98 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। और उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। PDF लेने के लिए आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF प्राप्त कर पाएंगे। आपको PDF व्हाट्सअप पर भी भेज दी जाएगी। आप अच्छे से तैयारी करिए, टेंशन किसी भी चीज़ की मत लीजिए। Only Top Study चैनल के साथ में जुड़े हैं तो जुड़े रहिए, यहाँ पर जो भी वीडियो आती है उसको देखते रहिए। बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही बेहतरीन वीडियो आगे भी आती रहेगी। प्यारे दोस्तों अगर आपको ये PDF लेनी है तो आप Telegram ज्वाइन कर लेना, Only Top Study नाम से ही है, वहाँ पर आपको और भी बहुत सारी PDF मिल जाएगी जो आगे मैं लेकर आने वाला हूँ। इसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, जो मास्टर PDF है वो ऑल सब्जेक्ट की होती है और ये व्हाट्सअप और दोनों जगह मिल जाती है हमारी वेबसाइट पर भी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, कम से कम अपने दो दोस्तों को जरूर जोड़िएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।